हेलो एवरिवन आज मैं आपके साथ सेयर करने जा रही हूँ अर्वी के पत्तों का ये टेश्टी और हेल्दी नास्ता अर्वी के पत्ते तो आपने कई बार बना कर खाए होंगे लेकिन एक बार आप मेरी तरीके से अर्वी के पत्तों का नास्ता बना कर देखिएगा आपको पशन्द आएगा कि यहां मैंने 250 ग्राम अर्वी के पत्ते लिए हैं पतों को साफ करने के लिए पत्तों की डंडी को काटकर हटा देंगे और पत्तों की जो मोटी या कठोर नसे हैं उन्हें चाकू से छीलकल अलग कर देंगे तो देखिए यहां सभी पत्तों को साफ कर लिया है अब पत्तों को साफ पानी में डालकर अच्छी तरह धोलेंगे जिससे उसमें जो भी मिट्टी या डश्ट होगी वह दूर हो जाएगी अब एक मिक्सिंग बाओल में दो कप छना हुआ वेशन लेंगे अब इसमें आदा चमच अजवाइन आदा चमच हल्दी पाऊडर आदा चमच लाल मिश पाऊडर एक चमच धनिया पाऊडर एक चोताई चमच गरम मसाला और एक चमच नमक या स्वाध अनुशार नमक डालकर मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर एक थिक बैटर तयार कर लेंगे चलिए अब तयार बैटर को साइड में रखेंगे और एक थारी लेंगे जिसे उल्टा करके रखेंगे अब एक पत्ते को उल्टे तरब से उस पर बिछा लेंगे और पत्ते को तैयार बैटर से हाथ या चमच की सायता से पूरा कवर कर देंगे अब एक दूसरा पत्ता लेकर बैटर से कवर किये हुए पत्ते के उपर बिछाएंगे और उसे भी बैटर से कवर कर देंगे अब पत्ते के उपर के हिस्से को पत्ते के उपर पलटेंगे और थोड़ा सा घोल लगा का सील करेंगे अब पत्ते के दोनों साइडों को भी पत्ते के उपर पलट देंगे और उपर की तरब से पत्ते को टाइट करते हुए उसका रोल बना लेंगे इसी प्रकार बाकी के पत् चलिए अब तयार रॉल्स को स्टीम करेंगे रॉल्स को आप स्टीमर इडली स्टेंड या किसी कड़ाई या बरतर में पानी भर कर उस पर चलनी में रॉल्स रखकर स्टीम कर सकते हैं मैं यहां steamer का यूज़ कर रही हूँ अब steamer को gas पर चड़ाएंगे और उसमें 2 glass पानी डालेंगे और एक दूसरे stand को उस पर रखेंगे और उसे grease कर लेंगे और तयार rolls को एक एक करके set करते हुए उसमें रखेंगे अब पत्तों को lid लगाकर करीब 15 minute steam होने के लिए छोड़ देंगे यहां पत्तों को steam होते हुए लभग 15 minute हो गए हैं चलिए अब इन्हें खोल कर चेक कर लेते हैं तो आप यहां देख सकते हैं हमारा चाकू रोल से बिल्कुल साफ निकला है यानि कि पत्ते अच्छी तरह steam हो गए हैं चलिए अब गैस बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा होने देंगे देखिए यहां रोल्स थोड़े ठंडे हो गए हैं अब इन्हें चाकू की साइता से गोल गोल पेड़े के साइज में काट लेंगे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि रोल्स कितने बढ़िया बनी हैं और इन्हें लगा हुआ बेशन भी अच्छी तरह पग गया है चलिए अब अगली प्रोसेस की तरह चलते हैं एक कडाई में लगवक 3-4 चमच तेल गर्म करेंगे मैंने यहां सरसों का तेल लिया है आप कोई भी कुकिंग ओयल ले सकते हैं तेल गर्म होने पर गैस का फ्लेम स्लो करेंगे जिससे मसाले जले नहीं अब इसमें एक चमच राही डाल कर चटकाएंगे अब 6-7 कड़ी पत्ते और एक कटा हुआ प्याज डाल कर भूनेंगे प्याज डालना ओप्शनल है अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो न डालें अब 2-3 बारी कटी हुई हरीमिच डाल कर चलाएंगे साथी 2 बड़े चमच सफेद तिल डाल देंगे ट्रेंट्स आप तिल डालना बिल्कुल न भूलें तिल डालने से इस नास्ते का स्वाथ 4 गुना वड़ जाता है तो आप इसे जरूर डालिएगा देखिए यहाँ प्याज को भूनते हुए लगबग 2 मिनिट हो गए हैं और तिल भी अच्छी तरह चटक गए हैं चलिए अब इसमें कटे हुए अर्वी के पत्तों के रोल्स डालेंगे और कर्ची की सायता से हलके हाथ से रोल्स को अलट पलट कर सेकेंगे जिससे रोल्स तूटे नहीं अब थोड़ा नमक डाल कर मिक्स करेंगे नमक यहां ध्यान से डालें क्योंकि हमने सभी मसाले और नमक गोल में पहले ही डाल दिये थे देखिए यहां अर्वी के पत्तों को अलट पलट कर सेकते हुए लवख दो मिनिट हो गए हैं और आप देख सकते हैं इनका कलर भी पहले से कितना बढ़िया हो गया है और इनकी एक अच्छी सी खुस्वू आ रही है इससे पता चलता है कि हमारा अर्वी के पत्तों का स्वादिश्ट लाजवाब नास्ता तैयार है चलिए गैस बंद करेंगे और गर्मा गर्म नास्ते को चाय के साथ सर्व करेंगे अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिल सके थेंक यू फोर वाचिंग माई वीडियो